नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आपको मालूम है कि हम लोगों ने एक ज्योतिष ज्ञान के नाम से सीरीज चलाई है, जिसमें बेसिक से लेके और एडवांस astrology तक मैं पढ़ा रहा हूं। और हम अब उस astrology के मुकाम पर वहां पहुंचे हैं जहां पे हम लोगों को वर्क चार्ट के बारे में सीखना है, जिसका कि बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है वर्क चार्ट का। तो वो मैं आपको आज बताऊंगा कि वर्क चार्ट क्या रोल प्ले करते हैं प्रेडिक्शन में और उनकी प्रेडिक्शन हम लोगों को कैसे करनी चाहिए, जिसकी ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि उसकी प्रेडिक्शन हम लोग कैसे करें, वो मैं आपको थोड़ा सा उसके बारे में अभी बताता हूँ। तो वर्क चार्ट कई प्रकार के होते हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वर्क चार्ट मैं आपको आज बताऊंगा। जैसे डी थ्री चार्ट है, द्रेष्काण चार्ट है। द्रेष्काण चार्ट क्या होता है, उसमें एक राशि के तीन भाग किए होते हैं। तीस डिग्री का एक राशि होती है, तीस डिग्री के तीन भाग करें तो जीरो से दस डिग्री का एक द्रेष्काण, दस से बीस का दूसरा द्रेष्काण और बीस से तीस का तीसरा द्रेष्काण होता है। तो कहने का मतलब यह है कि तीन भाग किए होते हैं एक राशि के, तो द्रेष्काण चार्ट बनता है। द्रेष्काण चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है भाई बहनों के लिए और पराक्रम के लिए इसको देखा जाता है, इसकी बड़ी इंपॉर्टेंस है। अब इसे कैसे देखते हैं, सबसे बड़ी बात, इंपॉर्टेंट बात यह आती है कि भाई बहनों के लिए इसे कैसे देखते हैं और पराक्रम के लिए इसे कैसे देखते हैं। जो भी खेल कूद की भावना है या जो भी तीसरे भाव से संबंधित प्रश्न आपके होते हैं, उससे संबंधित चीजों के लिए हम डी थ्री चार्ट को माइन्यूट में डिटेल में स्टडी करने के लिए देखेंगे। इसको आ, मैं आपको कुंडली बना के ही दिखा देता हूं ताकि आपको उससे ज्यादा आइडिया लग जाएगा। जैसे इधर मैं ये कुंडली लगा रहा हूं और आपको इससे थोड़ा आइडिया लगेगा। जैसे ये देखिए, इस कुंडली में बहुत सारे चार्ट दिए हुए हैं। नवांश चार्ट दिया हुआ है, दशांश चार्ट दिया हुआ है, सप्तांश चार्ट भी आ जाएगा, द्रेष्काण भी आ जाएगा। तो हर तरह के चार्ट यहाँ पे आ जाएंगे। अब हम लोगों को द्रेष्काण चार्ट देखना है पहले, तो मैं मान लिया यहाँ पे द्रेष्काण चार्ट ले आता हूँ। द्रेष्काण चार्ट लाने के लिए ये भाई बहन का चार्ट बन जाता है। ये द्रेष्काण चार्ट मैंने यहाँ ले लिया। अब ये यहाँ पे ये द्रेष्काण चार्ट बन गया। इस द्रेष्काण चार्ट में हम लोग क्या स्टडी करेंगे, तीसरा भाव हम देख रहे हैं इनका कि तीसरे भाव का स्वामी जो है वो शनि बनता है। शनि दूसरे भाव में गया है, अच्छा है, चंद्रमा के साथ बैठा है, केवल मंगल से ग्रस्त है।
बाकी अच्छा है, बाकी में कोई प्रॉब्लम नहीं है। तीसरे भाव का कारक जो होता है मंगल, मंगल ग्यारहवें भाव में है, वृद्धि के भाव में है। राहु केतु एक्सिस में है, सूर्य के साथ है, ये थोड़ा पीड़ित हो जाता है यहाँ पे। कारक देखते हैं, तीसरे भाव का कारक भी मंगल होता है, तो कारक भी देख लिया हमने, भाव देख लिया, भावेश देख लिया और कारक देख लिया। भाव पे तो सिर्फ एक मंगल की दृष्टि है, भावेश शनि दूसरे भाव में है, उस उस पे मंगल की दृष्टि है, भाव पे किसी की दृष्टि हमारी है नहीं, भाव हमारा बिल्कुल क्लीन है। तो कहने का मतलब ये है कि हमारा तीसरा भाव एवरेज है और इस तीसरे भाव के हमको एवरेज रिजल्ट मिलने वाले हैं। अब इसको हम थोड़ा माइन्यूट में स्टडी करते हैं कि भाई बहनों से प्रेम कैसा रहेगा या कैसा नहीं रहेगा, इसके बारे में। तो जैसे देखिए ये द्रेष्काण चार्ट है, तो द्रेष्काण चार्ट में क्या देखना चाहिए? द्रेष्काण चार्ट में हम लोगों को देखना चाहिए द्रेष्काण का लगन। ये लगन, लगन में कौन सी राशि है? चार नंबर राशि है। ये जो चार नंबर राशि है ये डी वन चार्ट के किस भाव की राशि है? पहली चीज हमको ये देखनी है कि डी थ्री चार्ट में यानी द्रेष्काण चार्ट में डी वन के कौन से भाव, द्रेष्काण चार्ट के लगन में डी वन के कौन से भाव की राशि है। तो द्रेष्काण चार चार्ट में लगन में चार नंबर राशि है जो डी वन चार्ट के नवे भाव की राशि है। तो अच्छा है, डी वन चार्ट के छठे, आठवें और बारहवें भाव की राशि को लगन में यहाँ पे नहीं होना चाहिए। इसका मतलब ये है कि जो आपके छोटे भाई बहन हैं वो आपके लिए भाग्यशाली होंगे, क्योंकि भाग्य भाव का, भाग्य भाव की राशि आपके डी थ्री के लगन में गई हुई है, तो आपको भाई बहनों का प्यार मिलेगा और भाई बहन आपके लिए भाग्यशाली होंगे। अगर डी थ्री के तीसरे भाव की राशि यहाँ पे होती तो हम कहते हैं आपके भाई बहन बहुत पराक्रमी होंगे। डी थ्री के दूसरे भाव की राशि यहाँ पे होती, नौ नंबर राशि यहाँ पे होती, तो हम कहते हैं कि आपका भाई बहन आपको, आपके भाई बहनों के थ्रू आपको धन की प्राप्ति होगी। तो ये आपको लगाना है कि डी वन के कौन से भाव की राशि डी थ्री के लगन में गई है। तो पहला चीज तो ये देखेंगे कि डी थ्री का लगन देखेंगे और उसमें ये देखेंगे कि वहां जो राशि है वो डी वन चार्ट के कौन से भाव की राशि है। फिर देखेंगे लग्नेश, लग्नेश कौन बनता है? यहाँ पे चंद्र बनता है, लग्नेश बनता है चंद्र। चंद्र को देखेंगे कि वो केंद्र त्रिकोण में गया है या लाभ भाव में गया है। तो देखिए यहाँ पे वो छठे भाव में आ गया है, चंद्र शनि के साथ बैठा हुआ है, छठे भाव में आ गया है। और ये मैं आपको बता दूं कि वर्क चार्ट में दृष्टि नहीं चलती, कोई भी चीज में आप दृष्टि केवल डी वन चार्ट के अंदर होती है। वर्क चार्ट में कभी भी दृष्टि का प्रयोग न करें, वो बिल्कुल शास्त्र से अमान्य है एकदम, वो नहीं है शास्त्रों में कहीं भी वर्णित कि दृष्टि हम लोग वर्ग चार्ट में देखेंगे। तो कहने का मतलब ये है कि जो डी थ्री का लगन का स्वामी है, लग्नेश है, वो छठे भाव में चला गया, तो यहाँ पे ये प्रॉब्लम आ गई। संघर्ष दिखाता है, शत्रुता दिखाता है, यहाँ ये प्रॉब्लम आ गई। फिर डी वन का थ्री एच देखें, तीसरा भाव देखें तो डी डी थ्री का, तो डी थ्री का तीसरा भाव देखते हैं तो पहला, दूसरा, तीसरा, ये तीसरा भाव हो गया। वहां पे कौन सी राशि है ये चेक करते हैं। छह नंबर राशि है, छह नंबर राशि डी वन के लाभ भाव की राशि है। ये डी वन का लाभ भाव है, ग्यारहवां भाव है डी वन चार्ट का, इस डी वन चार्ट का ये ग्यारहवां भाव है, क्योंकि हमने ये डी वन चार्ट बनाया हुआ है और ये डी थ्री चार्ट बनाया हुआ है। तो डी थ्री चार्ट में तीसरे भाव में जो राशि आई है वो डी वन चार्ट के ग्यारहवें भाव की राशि है, यानी लाभ भाव की राशि है। तो ये कह सकते हैं कि भाई बहन आपके लिए लाभ लेकर आएंगे। अब इससे आगे और क्या देखते हैं, अब देखेंगे कि इस तीसरे भाव का स्वामी यानी यह जो बुध हुआ वो कहाँ बैठा है, वो केंद्र त्रिकोण में है, लाभ भाव में है या छह आठ बारह में है। तो यहाँ देखिए बुध जो है वो चौथे भाव में बैठा है, यानी केंद्र में बैठा है। तो बुध केंद्र में बैठा है तो इसका मतलब ये अच्छा हो गया, यहाँ पर ये अच्छा हो गया। तो हमें नेगेटिव चीज क्या मिली है? नेगेटिव चीज हमें यही मिली खाली कि डी थ्री चार्ट का लग्नेश हमारा चंद्रमा वो छठे भाव में गया है। बाकी डी थ्री चार्ट का जो थर्ड भाव है उसकी राशि भी अच्छी है और उसका जो लॉर्ड है उसकी प्लेसमेंट भी अच्छी है। अब देखते हैं कारक, डी थ्री का कारक कौन होता है। देखिए हर भाव वर्ग कुंडली के कारक होते हैं और डी थ्री का जो कारक होता है वो मंगल होता है, उसका कारक मंगल होता है। ये आप ध्यान रखिए कि डी थ्री का कारक मंगल होता है। तो डी थ्री चार्ट में मंगल को देखिए कि मंगल आपका कहाँ है, केंद्र त्रिकोण में है, लाभ भाव में है या छह आठ बारह में है। तो यहाँ देखिए मंगल यहाँ पे लाभ भाव में आ गया, ग्यारहवें भाव में आ गया। ये पहला भाव है, ये सातवां भाव है, सात आठ नौ दस और ग्यारह। तो कहने का मतलब यह है कि इस डी थ्री चार्ट का, द्रेष्काण चार्ट का जो कारक है मंगल, वो लाभ भाव में है। तो ये बहुत अच्छी प्लेस है इसकी, ये भी बहुत अच्छा हो गया, प्लेसमेंट बहुत अच्छी है। अब देखें कारक से थर्ड, तो कारक से थर्ड काउंट कीजिए कौन सी राशि है वो आपको देखनी है। तो कारक बैठा है यहाँ पे, तो यहाँ से तीसरा, एक दो तीन, यहाँ पे कौन सी राशि है, चार नंबर की राशि है। और ये डी वन चार्ट के कौन से भाव की राशि है, ये भाग्य भाव की राशि है, तो ये अच्छी हो गई। तो सारी चीज डी थ्री चार्ट में अच्छी आ रही है, एक्सेप्ट कि एक लग्नेश जो है डी थ्री का वो आपका जरूर छठे भाव में गया है, बट सारी चीज आपकी बहुत अच्छी आ रही है, वेल प्लेस्ड आ रहा है, राशियां वेल प्लेस्ड हैं। इवन कारक से, जो हमारा कारक है, कारक से थर्ड भाव में जो राशि आ रही है वो चार नंबर राशि है, और चार नंबर राशि डी वन के भाग्य भाव की राशि है, जो कि बताती है कि छोटे भाई बहन आपके लिए भाग्यशाली होंगे।
लाभ का भी हमने देखा था कि छोटे भाई बहन आपके लिए लाभ लाभ लेकर आएंगे, छोटे भाई बहन आपके लिए भाग्यशाली होंगे। तो ये आपका तो ओवरऑल अच्छा रहा, तो आप कह सकते हैं कि ओवरऑल आपके लिए आपके भाई बहनों का प्यार ठीक रहेगा और आप कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं रहेगी, उनका साथ आपको मिलेगा। आप पराक्रम में भी अच्छे रहेंगे, खेल कूद में भी अच्छे रहेंगे आप, आपका पराक्रम भी अच्छा रहेगा, आप हिम्मत नहीं हारेंगे आसानी से किसी भी सिचुएशन में। ये चीज इसके अंदर देखी जाती है। तो ये था डी थ्री चार्ट के बारे में जो मैंने आपको बताया। आप इसकी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको डी नाइन चार्ट के बारे में बताऊंगा कि हम लोग नवांश चार्ट कैसे देखते हैं। नवांश चार्ट देखना भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, वो कैसे देखते हैं, तो उसके नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।